Goldberg again waiting to return, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है।
बहुत हंस रहा है ना भड़वा तू, रुक।
देखो उनका कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू डब्ल्यू ई के साथ कुछ ऐसा है कि अभी भी उनका एक लास्ट मैच बचा हुआ है रेसल करने के लिए। तो गोल्डबर्ग इसी बारे में बात करते हुए कहते हैं कि मैं अभी भी वेट करता हूं कि शायद वो कॉल मुझे इस समय आए, क्योंकि मैंने अभी भी अपने बॉडी को बहुत स्ट्रांग बना के रखा हुआ है। और वो कहते हैं कि उसके बाद मैं रिटायर हो जाऊंगा। फिर वो एड ऑन करते हुए कहते हैं कि शायद मरते समय तक मैं कभी भी रिटायर नहीं होने वाला रेसलिंग से, so you never know I am going to be back again. तो शायद डब्ल्यू डब्ल्यू ई इसी चीज़ को यूटिलाइज करके अब शायद गोल्डबर्ग को जल्द ही वापस लाए। Rock's daughter is ready for the return. भाई रॉक की जो डॉटर है जिनका नाम है साइमन जॉनसन, डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने उनको 18 साल की उम्र में साइन करके रख लिया था और उनका नाम रखा है एवा रेन, मतलब उनका स्टेज नेम है ये। एंड ऑब्वियसली वो रॉक की बेटी है तो उनका नाम ऑलरेडी डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर बहुत ज़्यादा बड़ा होने वाला है। और इसी बारे में रॉक ने बताया कि my daughter is now ready for return any time, मतलब एनी टाइम। अब साइमन जॉनसन के लिए अच्छा सा मुहूर्त देख के, अच्छा सा स्टोरी लाइन देख के भाई डब्ल्यू डब्ल्यू ई इनका डेब्यूट करा दे तो और ही मज़े आएंगे। सेथ रॉलिंस का द अनबीटेबल रिकॉर्ड। भले ही सेथ रॉलिंस हारे पड़े कोडी रोड्स के सामने, लेकिन सेथ रॉलिंस ने कुछ इतने भयंकर वाले झंडे गाड़ के रखे हुए हैं कि उनके नाम भाई काफ़ी हैं। मतलब एक टाइम पे तो उनको ओवर पुश्ड भी कह दिया गया था क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ही जीते पड़े थे ब्रॉक लेसनर से। सेथ रॉलिंस और बॉबी लैशली, बस यही दो लोग ऐसे हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर जिन्होंने ब्रॉक और रोमन दोनों को हरा के रखा हुआ है। और इतना ही नहीं, सेथ रॉलिंस ने तो कुछ ज़्यादा ही एक्सट्रीम पे ले गए हैं। भाई सेथ रॉलिंस सिर्फ एक ऐसा बंदा है जिसने डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियनशिप और यूनिवर्सल टाइटल दोनों चीज़ को ब्रॉक लेसनर के हाथ से छीन के रखा हुआ है, एक बार बीट करके और एक बार मनी इन द बैंक डाल के, जो कि अभी तक तो कोई रेसलर कर नहीं पाया। अब एक ही इंसान ऐसा कर सकता है, शायद शायद मैं ही हूँ वो।
तू साला भोला दिखता है लेकिन है एकदम होशियार हो, लुच्चा।
सेथ रॉलिंस का एक Shocked Reaction, लेकिन इसको जानने से पहले आपको इस सवाल का जवाब देना होगा कि
बाल निकल के आए ना नीचे का, निकल के आएगी नहीं बाल? हाँ।
It was a pretty difficult challenge for Seth Rollins जब वो हेल इन अ सेल के अंदर कोडी रोड्स के सामने खड़े थे उनके पेक्टोरल इंजरी को देखने के बाद। सेथ रॉलिंस ने रिसेंटली इंटरव्यूज के अंदर इस बात को खोला और कहा कि मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि उस बंदे को इतना भयंकर इंजरी हुआ पड़ा है। वो अपने मतलब जिमिक के अंदर अपना कोट लंबा वाला पहन के आया और जब उन्होंने जब वो उतारा तो जो ऑडियंस का रिएक्शन था इतना भयंकर वाला, वो सेम मेरा भी रिएक्शन था। बट कैसे भी करके मैंने अपने चेहरे के रिएक्शन को बचाया और हंसना स्टार्ट कर दिया। बट एक्चुअली में मेरे लिए बहुत ज़्यादा शॉकिंग था क्योंकि मुझे भी ऐसी चीज़ें हो चुकी हैं, पर इतनी डेंजरस लेवल पे मैंने इन चीज़ों को कभी देखा ही नहीं था और फिर भी मुझे रेसल करना पड़ा और मुझे बहुत बुरा फील हुआ मतलब उनके साथ ऐसा मैच लड़ करके। बट सच में यार सैल्यूट तो बनता है कोडी रोड्स को कि भाई बंदे ने उस हालत में भी मैच को रेसल करने का डिसीजन ले रखा था। अपना वीर महान बन गया लौंडियाबाज। वीर महान अभी तक तो कईयों के गर्दन रगड़ चुके हैं, अब वो खुद का रगड़ने की तैयारी में है।
एक रोमांटिक स्टोरी लाइन सारा स्क्रेबर के साथ वीर महान की भाई तय कर दिया डब्ल्यू डब्ल्यू ने, तो अब आपको रोमांटिक वाली चीज़ों में भी वीर महान देखने को मिलेंगे। Brock Lesnar earning more than Roman Reigns, भाई ये बहुत चटपटी खबर है, इसको ध्यान से सुन लेना। देखो रोमन रिंग्स ऑलरेडी इस बार बहुत लंबा उनको पुश मिला है और वो अनडिस्प्यूटेड चैंपियन बन चुके हैं, डब्ल्यू डब्ल्यू के फेस बन चुके हैं, पता नहीं क्या क्या। और बंदे को पता है सैलरी कितनी मिली है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट जो होता है ना वो साल की शुरुआत में ही साइन हो जाता है और पैसे मिल जाते हैं। तो पाँच मिलियन डॉलर्स रोमन रिंग्स को 2022 के अंदर मिला है। और कोई आइडिया लगा सकते हो, कोई गैस कि ब्रॉक को कितना मिला होगा? बंदे को दुगने से भी ज़्यादा मिला है, बारह मिलियन डॉलर। तो भाई ये मत समझो कि बंदा हार रहा है, बंदा सब कुछ जीत रहा है भाई। भले ही हार रहा है ब्रॉक लेसनर, लेकिन बारह मिलियन डॉलर और पाँच मिलियन डॉलर एक बहुत बड़ा डिफरेंस है।